दोस्तों, आज के लेक्चर वीडियो में हम लोग जानेंगे jaundice या फिर pilia के बारे में। साथ ही साथ दोस्तों हम लोग ये जानेंगे jaundice या pilia कब, क्यों एंड कैसे होता है। दोस्तों आपको इतना पता होगा कि जिस व्यक्ति को pilia या jaundice होता है उसे बहुत बड़े से बड़े समस्या का सामना करना पड़ता है। दोस्तों सबसे पहले अगर हम बात करें pilia की, pilia कैसा होता है या फिर क्या लक्षण होते हैं, तो आप देख पा रहे हैं जिस पर्सन को pilia होता है वो पूरी बॉडी पीली पड़ने लगती है, साथ ही साथ उसके नाखून भी पीले पड़ जाते हैं और उसकी आंखें भी पीली पड़ जाती है और साथ ही साथ उसके यूरिन जो है वो भी बहुत डार्क यानी पीला हो जाता है। और pilia के दौरान पर्सन को साथ ही साथ खुजली भी होने लगती है। ये सारी की सारी समस्याएं आपको pilia के दौरान देखने को मिलती है। दोस्तों जैसा कि आप सबको बता दें कि इन सारे के सारी समस्याओं का कारण है bilirubin. जब हमारे बॉडी में bilirubin बढ़ जाता है तब वह jaundice का रूप ले लेता है। दोस्तों अब आपके दिमाग में बात आ रही होगी कि नहीं bilirubin क्या होता है, तो आपको बता दें कि bilirubin जो है येलो कलर का एक पिगमेंट होता है, यानी कि यह पीले कलर का पिगमेंट होता है जो कि हमारे बॉडी में ही यह प्रोड्यूस होता है। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे बॉडी में लाखों सेल्स होते हैं, इसमें एक आरबीसी यानी रेड ब्लड सेल्स भी आपको देखने को मिलता है। यह आरबीसी सेल्स जैसे ही डेथ करते हैं इनकी लाइफ समाप्त हो जाती है। यही सेल डेथ करने के बाद हमारे बॉडी में bilirubin प्रोड्यूस करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे बॉडी में पर डे लाखों सेल्स डेथ करते हैं और लाखों सेल्स बनते हैं। दोस्तों साथ ही साथ ये भी बता दें कि इस bilirubin को मेंटेन करता है यानी रेगुलेट करने का काम हमारा लीवर करता है। हमारे बॉडी में जैसे ही यह bilirubin बनता है फिर ये हमारे लीवर के पास जाता है और ये हमारा लीवर बॉडी के हर एक फंक्शन में यूटिलाइज करता है और साथ ही साथ कुछ bilirubin को जो है बॉडी में यूटिलाइज करने के बाद एक्सक्रीशन कर देता है, बॉडी से बाहर निकाल देता है। इस तरह से हमारा लीवर जो है bilirubin के मात्रा को रेगुलेट करके मेंटेन करके हमारे बॉडी में रखता है। लेकिन दोस्तों जब कभी-कभी हमारा लीवर इन्फेक्टेड हो जाता है और ये लीवर काम करना बंद कर देता है, यानी कि यह लीवर जो है उस bilirubin की मात्रा को मेंटेन करना बंद कर देता है। ये जो येलो कलर का दिख रहा है bilirubin, वो हमारे बॉडी ब्लड में इसका प्रोडक्शन ज़्यादा होने लगता है और ये हमारे बॉडी में ज़्यादा मात्रा में प्रोड्यूस हो जाते हैं, जिसके कारण हमारे स्किन जो है अब येलो पड़ने लगती है और हमारी आंखें भी पीली पड़ने लगती है और साथ ही साथ हमारे नेल भी पीले पड़ने लगते हैं। और दोस्तों जैसा कि आपको बता दें कि यह bilirubin की मात्रा जब हमारे बॉडी में बढ़ जाती है यानी jaundice हो जाता है, हमारे बॉडी में खुजली होने लगती है, क्योंकि यह bilirubin जो है एलर्जिक सब्सटेंस होता है, जिसके कारण हमारे बॉडी में खुजली होने लगती है और बहुत सारी समस्याओं का भी सामना करना पड़ता है।
दोस्तों, अगर आप ये सारी समस्याओं का सामना कर रहे हैं और आपको ये सारे के सारे लक्षण देखने को मिल रहे हैं तो आपको डॉक्टर से तुरंत कंसल्ट करना चाहिए। और आप जैसे ही डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर आपका ब्लड टेस्ट लिखते हैं, जिसमें वो ये फाइंड आउट करते हैं कि यह jaundice आखिर हुआ है तो कैसे हुआ है, आखिर ये jaundice होने का वजह क्या है। डॉक्टर देखते हैं कभी-कभी हमारे बॉडी में क्या होता है, हेपेटाइटिस हो जाता है या फिर बहुत सीवियर इन्फेक्शन जब होता है या हमारे बॉडी में जब भी कोई वायरल इन्फेक्शन होता है तो उसमें हमारा लीवर जो है इन्फेक्टेड हो जाता है और यह प्रॉपर वे में काम करना बंद कर देता है और फिर jaundice देखने को मिलता है। साथ ही साथ आपको बता दें दोस्तों कि जब हमारे बॉडी में जब ये लीवर काम करना बंद कर देता है तो उस दौरान ये हमारे रेड ब्लड सेल्स यानी लाल रुधिर कणिकाएं जो है बहुत तेज़ी से डेथ करने लगती हैं और जैसे ही यह डेथ करती हैं, जब इनकी लाइफ खत्म होती है तो यह bilirubin प्रोड्यूस करते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि अगर आपको ऐसी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है तो आप जो है उस दौरान डॉक्टर से ज़रूर मिलें और दवा ज़रूर लें। और साथ ही साथ आपके लिए परहेज भी बहुत बड़ा मायने रखता है। दोस्तों, आपको बता दें कि आपका लीवर पहले ही डैमेज हो चुका है, यानी कि आपका liver infected है जो कि प्रॉपर वे में अच्छे से काम करना बंद कर दिया है। उस दौरान अगर आप उसे ऑयली फूड या फिर चिकन मटन खा रहे हैं तो उस लीवर के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ेगा फंक्शन करने के लिए। इसलिए pilia या jaundice पेशेंट को उसके लिए ये खाने का परहेज भी बहुत बड़ा मायने रखता है। दोस्तों, pilia के दौरान आपको बता दें कि आपको ऑयली भोजन यानी चिकन मटन या फिर तला भुना भोजन बिल्कुल भी नहीं खाना है। इस दौरान आप हरी सब्जियां खा सकते हैं, फल फ्रूट खा सकते हैं और प्रोटीन युक्त भोजन ले सकते हैं और यह फल फूल खा सकते हैं, जिसके वजह से हमारा लीवर जो है प्रॉपर वे में फंक्शन कर सके। दोस्तों, इस बीमारी में इन सारी चीज़ों का भी आपको बहुत ख्याल रखना चाहिए। साथ ही साथ आपको डॉक्टर के संपर्क में रहना चाहिए और परहेज भी आपको कंटिन्यू रखना चाहिए। दोस्तों, आज के लेक्चर वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा और जितने लोग भी सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो बिल्कुल सब्सक्राइब कर देंगे ताकि इस तरह की वीडियो आपके बीच पहुंचाता रहूं। Thank you to all of you.